हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Salmonella Typhi Bacteria की, जो कि Disease कोज करता है Typhoid फीवर। ठीक है, तो सबसे पहले जनरली हम बात करते हैं Salmonella जीनस की, <clears throat> जिसके अंदर काफ़ी अलग अलग टाइप्स के स्पीसीज देखने को मिलते हैं। और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो स्पीसीज है मेडिकल से रिलेटेड जिसको हम पढ़ेंगे यहाँ पर, वो है Salmonella Typhi Bacteria. तो सबसे पहले Salmonella जीनस की बात करेंगे। जो Salmonella जो जीनस होता है वो देखने को मिलता है इंटेस्टाइन में, किसकी, मेंस की, एनिमल्स की और बर्ड्स की। <clears throat> जो Salmonella जो जीनस होता है, Salmonella Typhi जो Bacteria है वो ह्यूमंस, एनिमल्स और जो बर्ड्स है उनके इंटेस्टाइन के अंदर प्रेजेंट होता है। ठीक है, it may cause enteric fever, ये कोज कर सकता है एंट्रिक फीवर जिसको कि हम बोलते हैं Typhoid फीवर। गैस्ट्रोएंट्राइटिस जो जीआईटी जो ट्रैक्ट है उसके अंदर इन्फ्लामेशन की कंडीशन डेवलप कर सकता है, and septicaemia, bacteria in blood. The most important member is Salmonella typhi. जो Salmonella जो जीनस है उसका सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर है medically Salmonella typhi. The causative agent of typhoid fever. जो ये Salmonella Typhi जो Bacteria है वो पॉजिटिव एजेंट होता है, मतलब कि Disease कोज करता है Typhoid फीवर, जिसको बोलते हैं हम एंट्रिक फीवर। तो अब यहाँ पर हम Typhoid सॉरी जो Salmonella Typhi जो Bacteria है उसके मॉर्फोलॉजी की बात करेंगे कि किस तरीके से उसकी स्ट्रक्चर होती है, किस तरह की अपीयरेंस हमें दिखाई देगी वहाँ पर। तो जो Salmonella Typhi जो Bacteria है वो ग्राम नेगेटिव बेसिलाई होता है। बेसिलाई मीन्स रोड शेप का होता है, ग्राम नेगेटिव होता है, नॉन स्पोरिंग होता है, मतलब कि स्पोर्स का फॉर्मेशन नहीं करता है। स्पोर्स मीन्स जैसा कि मैंने बताया था कि अनफेवरेबल कंडीशंस के अंदर वो क्या करता है, अपनी एक नई स्ट्रक्चर डेवलप कर लेता है। ठीक है, तो वो वो एबिलिटी यहाँ पर Salmonella Typhi के अंदर नहीं होती है। नॉन कैप्सुलेटेड होता है, मतलब कि कैप्सूल्स वाली स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होती है। जो बैक्टीरियल सेल होती है, सेल वाल से जो आउटर जो लेयर होती है कैप्सूल्स बोलते हैं, वो यहाँ पर कैप्सूल्स वाली स्ट्रक्चर Salmonella Typhi में प्रेजेंट नहीं होती है। इसके डायमीटर की बात करेंगे हम यहाँ पर, तो रोड शेप का है, बेसिलाई है, तो इसकी जो लॉन्गनेस होती है, लंबाई होती है, वो होती है वन टू थ्री माइक्रोमीटर, और जो उसकी वाइडनेस होती है, चौड़ाई होती है, वो होती है जीरो पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर। ठीक है, most strains are motile due to presence of single flagella. जो Salmonella Typhi के जो कुछ स्ट्रेन्स, ज़्यादातर स्ट्रेन्स ऐसे होते हैं जो मोटाइल होते हैं, मतलब कि मूवमेंट कर सकते हैं, किसकी वजह से, due to the presence of single flagella. उनकी जो बैक्टीरियल सेल होती है वहाँ पर एक फ्लैजिला स्ट्रक्चर्स पाई जाती है, जिसकी वजह से क्या करता है, Bacteria मूवमेंट करता है। तो उस सिंगल फ्लैजिला की वजह से कुछ स्ट्रेन्स इसके मोटाइल होते हैं, मूवमेंट कर सकते हैं।
अब यहाँ पर इसके कल्चरल कैरेक्टर्स की बात करेंगे। <clears throat> तो कल्चरल कैरेक्टर्स के अंदर यहाँ पर they are aerobic, ये कैसे होते हैं? एरोबिक होते हैं, मतलब कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ग्रोथ करते हैं, एंड फैकल्टेटिव एनएरोबिक्स, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में या फिर ऑक्सीजन की एब्सेंसी में भी ग्रोथ कर सकते हैं। The optimum temperature is for their growth is 37 degree centigrade and pH is 6 to 8. Salmonella typhi bacteria की जो ग्रोथ करने के लिए जो रिक्वायर्ड टेम्परेचर होता है वो होता है 37 degree centigrade and required pH होती है 6 टू 8। ठीक है, अब यहाँ पर अलग-अलग टाइप्स के जो कल्चर मीडिया है उसके अंदर Bacteria पर्टिकुलरली ग्रोथ करता है। जैसे कि फर्स्ट है सिंपल लिक्विड मीडियम। इस मीडियम के अंदर 37 डिग्री सेंटीग्रेड पे इंक्यूबेट करके टेम्परेचर सेट करके Bacteria को ओवरनाइट इंक्यूबेट किया जाता है और वहाँ पर यूनिफॉर्म ट्यूबिडिटी दिखाई देती है, प्रोड्यूस हो जाती है। न्यूट्रिएंट एगार मीडियम की बात करें तो न्यूट्रिएंट एगार मीडियम के अंदर भी, इस कल्चर मीडियम के अंदर भी 37 डिग्री सेंटीग्रेड पे उसको सेट करके वहाँ पर ओवरनाइट उसको इंक्यूबेट किया जाता है और उसके बाद में जो कॉलोनीज है वो ग्रेइश वाइट कलर की दिखाई देती है। इस तरीके से ब्लड एगार मीडियम के अंदर भी उसको इंक्यूबेट करके, अ, जो कॉलोनीज होती है वो डेमोस्ट्रेट करेंगे एंड लास्ट में मैककॉनकी एगार मीडियम। तो इस तरीके से जो ये कल्चर मीडिया है इसके अंदर इस, अ, जो Bacteria की ग्रोथ करवाई जाती है और Bacteria को डेमोस्ट्रेट किया जाता है। वहाँ पर इसके पैथोजेनेसिस की बात करें कि किस तरीके से जो Bacteria है वो बॉडी में एंट्री करता है और उसकी क्या मैकेनिज्म होती है, किस तरीके से Disease कंडीशन डेवलप करता है। तो जैसा कि हमने पढ़ा जो Salmonella Typhi जो Bacteria होता है वो Disease कोज करता है पर्टिकुलरली Typhoid फीवर, और उसका जो अदर टाइप्स होता है जिसको बोलते हैं Salmonella पैराटाइफी, ठीक है, वो भी एंट्रिक फीवर यानी कि Typhoid Disease कोज करता है, बट वो लेस सीवियर कंडीशन में कोज करता है, इसलिए इसको बोला जाता है पैराटाइफाइड फीवर। जो Salmonella Typhi जो Disease कोज करेगा उसको हम कहेंगे Typhoid फीवर, Typhoid Disease. और जो उसका अदर टाइप्स है Salmonella पैराटाइफी, वो जो पर्टिकुलर Disease कोज करेगा, कंडीशन कोज करेगा, उसको हम बोलेंगे पैराटाइफाइड फीवर। सिंपली एक ही तरीके से मैकेनिज्म होता है, बट जो पैराटाइफाइड जो फीवर होता है उसके अंदर लेस सीवियर सिम्टम्स दिखाई देते हैं वहाँ पे। अब हम इसके मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात करें कि किस तरीके से जो, जो Salmonella, जो टाइफ, टाइफी जो Bacteria है किस तरीके से बॉडी में इंट्रोड्यूस होता है और किस मैकेनिज्म के थ्रू Disease कोज करता है।
तो हमने जैसे कि आप पढ़ा जो Salmonella Typhi जो Bacteria होता है वो ह्यूमंस की इंटेस्टाइन के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। यदि कोई इन्फेक्टेड पर्सन है उसके इंटेस्टाइन में Salmonella जो टाइफी Bacteria प्रेजेंट है तो जब वो जो फीकल मटेरियल है वो एक्सक्रीट करेगा तो उसके ज़रिए वो उसकी बॉडी से बाहर निकल जाएगा। और उसके बाद में यदि किसी कंटामिनेटेड फूड या कंटामिनेटेड वाटर सब्सटेंस यदि कोई नॉर्मल हेल्दी पर्सन उस कंटामिनेटेड सब्सटेंसेस को इंजेक्ट करेगा, ठीक है, जिसके अंदर Salmonella Typhi जो Bacteria वो प्रेजेंट है, तो उस कंटामिनेटेड सब्सटेंसेस को इंजेस्ट करने के ज़रिए वो Bacteria क्या हो जाएगा, उस हेल्दी पर्सन की बॉडी में एंट्री कर जाएगा। एंट्री करने के बाद में डायरेक्टली जो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के ज़रिए इंटेस्टाइन में जाके इन्फेक्शन कोज करेगा और वहाँ पर Disease कोज करेगा Typhoid फीवर, ठीक है। अब यहाँ पर Typhoid फीवर के मैकेनिज्म की बात करेंगे तो on reaching on GIT, GIT में रीच करने के बाद via contaminated water and food, जो कंटामिनेटेड और वाटर और फूड है वो जो उनके अंदर जो बेसिलाई जो प्रेजेंट है वो बॉडी के अंदर इंजेस्ट हो जाएगा और mostly destroy in stomach but sufficient number of bacilli pass through gastric acid barrier. जो कुछ Bacteria जो है वो स्टोमक के अंदर डिस्ट्रॉय हो जाते हैं एसिड मीडियम के अंदर, बट कुछ जो बैक्टीरियाज होते हैं वो ड्यूडेनम के अंदर एंट्री कर जाते हैं और वहाँ पर उनका मल्टीप्लिकेशन होता है, ठीक है। और मल्टीप्लिकेशन के बाद में वो क्या करते हैं, टॉक्सिन सब्सटेंस प्रोड्यूस करते हैं और वहाँ पर जो Typhoid फीवर से जो रिलेटेड जो सिम्टम्स है वो दिखाई देने लग जाते हैं वहाँ पर। इसके बाद में हम बात करेंगे इसके लेबोरेटरी डायग्नोसिस की, कि किस तरीके से जो Typhoid जो Disease है उसको हम डायग्नोसिस के ज़रिए कंफर्म किया, किया जा सकता है। सबसे फर्स्ट है यहाँ पर बैक्टीरियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन। इसके अंदर क्या करेंगे, जो हम पेशेंट का या जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है जिसके अंदर Typhoid Disease प्रेजेंट है या नहीं वो हमें डिटेक्ट करना है, तो उसके स्पेसिमेन को, specimen as a blood, urine, faecal material, ठीक है, उसको कलेक्ट या फिर C S F cerebro spinal fluid उसको कलेक्ट करेंगे। कलेक्ट करने के बाद में क्या करेंगे, उसको माइक्रोस्कोपिक में एग्जामिन करेंगे, कल्चर मीडियम में ग्रोथ करवाएंगे। उसके बाद में जो Bacteria की पर्टिकुलर जो, जो मॉर्फोलॉजी है वो वहाँ पर हमें डेमोस्ट्रेट हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से हम जो Typhoid Disease है उसको कंफर्म किया जा सकता है। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो ट्रीटमेंट लाइक कुछ एंटीबायोटिक्स है यहाँ पर, सिप्रोफ्लोक्सासिन, क्लोरामफेनिकोल, एम्फिसिलिन, इस तरीके जो ड्रग्स है वो यहाँ पर Typhoid Disease के लिए प्रोवाइड की जाती है।